मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के आखिरी बजट साल 2024 के अंतरिम बजट में क्या है खास? इस बजट में क्या होगा सस्ता, क्या होगा महंगा? आम इंसान को मिलेगी राहत या बढ़ेगी आफत? साल 2024 ये साल कई मायनों में खास है। 500 सालों के लंबे इंतजार के बाद इसी साल अयोध्या में भगवान राम की घर वापसी हुई है और अब इसी साल होने वाले आम चुनाव को लेकर माहौल गर्म है। मोदी सरकार तीसरी बार सरकार बनाकर जीत की हैट्रिक का दावा कर रही है। वहीं विपक्ष सरकार को उखाड़ फेंकने का दम भर रहा है। लेकिन चुनाव से ठीक पहले मोदी सरकार इस कार्यकाल का आखिरी बजट 1 फरवरी को पेश करेगी। लिहाजा इस बजट को लेकर देश की जनता को उनसे काफी उम्मीदें हैं और इसी के चलते आज हम उन संभावित फैसलों पर चर्चा करने जा रहे हैं जिन्हें लेकर अटकलें लग रही हैं कि मोदी सरकार आम लोगों को क्या चुनावी तोहफा दे सकती है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि चाहे नौकरी पेशा वर्ग हो या फिर व्यापारी वर्ग का बड़ा तबका, ये सब बीजेपी समर्थक हैं। ऐसा क्यों, उसके लिए आपको कुछ स्टैटिस्टिक्स समझने होंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जब पिछले 2023-2024 का बजट पेश किया था तो उन्होंने टैक्स रिजीम में बड़ी छूट दी थी। फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 की नई रिजीम के तहत 7 लाख तक की आय वालों को टैक्स से पूरी तरह छूट दी गई थी। फाइनेंशियल ईयर 2022-2023 में नई टैक्स रिजीम पेश हुई, तब टैक्स छूट की सीमा 5 लाख तय की गई थी। फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में टैक्स रिजीम में आखिरी बदलाव तब हुआ था जब देश के वित्त मंत्री अरुण जेटली थे। अरुण जेटली ने टैक्स छूट की सीमा तब 2.5 लाख से बढ़ाकर 5 लाख कर दी थी। साथ ही आयकर कानून 1961 के सेक्शन 87A के तहत टैक्स छूट की सीमा को 3.5 लाख तक की सालाना आय वालों पर लागू कर दिया था। इसके तहत 3.5 लाख तक की सालाना आय वालों को टैक्स में 2,500 रुपए की छूट दी गई। इस वजह से 3 लाख रुपए तक की सालाना इनकम वाले पूरी तरह टैक्स मुक्त हो गए, जबकि 3.5 लाख तक की सालाना आमदनी पर टैक्स की रकम 5,000 रुपए से घटकर 2,500 रुपए रह गई थी। उम्मीद की जा रही थी कि लंबे समय के इंतजार के बाद मोदी सरकार ओल्ड टैक्स रिजीम में भी टैक्स छूट की सीमा सालाना 5 लाख रुपए से बढ़ाएगी। घटेंगे पेट्रोल डीजल के दाम, सवाल ये बड़ा है। तो बजट के बहाने मोदी सरकार के पास पेट्रोल डीजल की कीमतों में कटौती का ये बढ़िया मौका है। Indian Oil, Hindustan Power, Bharat Petroleum जैसी सरकारी कंपनीज अभी 1 लीटर पेट्रोल पर 11 रुपए जबकि 1 लीटर डीजल पर 6 रुपए का मोटा मुनाफा कमा रही हैं। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ICRA ने मंगलवार की रिपोर्ट में बताया कि सितंबर 2023 से ही कच्चे तेल की कीमतों में लगातार तेज गिरावट आई है, लेकिन सरकारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने पेट्रोल और डीजल की खुदरा कीमतों में एक बार भी कटौती नहीं की है।
पिछली बार मोदी सरकार ने 22 मई 2022 को पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी में 8 रुपए और 6 रुपए की कमी की थी। होम लोन में मिलेगी राहत, दूसरा ये बड़ा सवाल। तो साल 2024 के अंतरिम बजट में उम्मीद जताई जा रही है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण फ्लैट खरीदारों के लिए कुछ राहत का ऐलान कर सकती हैं। Real estate developers association of India ने आगामी बजट के लिए अपनी विश लिस्ट में सरकार से होम लोन के मूलधन और ब्याज पर टैक्स छूट की सीमा बढ़ाने की मांग की है। इसका मकसद रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज की मांग को बढ़ावा देना है। क्रेडाई ने किफायती घर की परिभाषा में संशोधन की भी वकालत की है। क्रेडाई ने हाउसिंग लोन पर ब्याज के भुगतान पर आयकर की धारा 80C tax छूट बढ़ाने का प्रस्ताव दिया है, जो अभी 1.5 लाख रुपए तक सीमित है। एक विकल्प के रूप में क्रेडाई ने हाउसिंग लोन के इंटरेस्ट पेमेंट पर एक मुश्त रकम की छूट का प्रस्ताव रखा है। विपक्ष का दबाव, बढ़ेंगे रोजगार। देश का विपक्षी दल मोदी सरकार पर रोजगार न बढ़ाने का आरोप लगाता रहा है। लोकसभा चुनाव में विपक्ष के इन आरोपों को ताकत न मिले, इसकी चिंता सरकार को भी सता रही है। आंकड़ों की माने तो हर साल 10 लाख से ज्यादा युवा देश के वर्कफोर्स में शामिल होते हैं। इनके लिए रोजगार के पर्याप्त अवसर नहीं बनेंगे तो भारत को बड़ी युवा आबादी से संभावित फायदे की राह कठिन हो जाएगी। इसलिए उम्मीद की जा रही है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ग्रामीण क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बजट आवंटन बढ़ा सकती हैं। वहीं सेवाओं और रसायनों जैसे उद्योगों को शामिल करने के लिए उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन कार्यक्रमों के दायरे को व्यापक बनाने के लिए कुछ प्रोत्साहन की घोषणा भी की जा सकती है। अब सवाल यह है कि किसानों को क्या मिलेगा तोहफा? Interim budget 2024 में किसानों और अनौपचारिक क्षेत्र के वर्कर्स के लिए भी अच्छी खबर आ सकती है। पीएम किसान सम्मान निधि और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जैसे किसान कल्याणकारी कार्यक्रमों पर सरकार अपना बजट बढ़ा सकती है। कहा यह जा रहा है कि पीएम किसान निधि के तहत किसानों को अब सालाना 6,000 की जगह 10 या 12,000 रुपए दिए जाने का ऐलान हो सकता है। सरकार का ये कदम उन श्रमिकों को जल्दी से लाभ पहुंचाने में सक्षम बनाएगा। एनपीएस में होगा सुधार। एनपीएस यानी नेशनल पेंशन स्कीम को और आकर्षक बनाने के लिए सरकार जमा और निकासी पर टैक्स की छूट बढ़ा सकती है। पेंशन फंड रेगुलेटर PFRDA ने कर्मचारी भविष्य निधि कार्यालय यानी EPFO से कहा है कि वो एम्प्लॉयर के योगदान पर टैक्स के मामले में बराबरी लाए। अभी एम्प्लॉय के लिए फंड के निर्माण में एम्प्लॉयर के अंशदान में असमानता है। इसमें बेसिक सैलरी और महंगाई भत्ते के 10% तक के कंपनी के अंशदान को एनपीएस के मामले में टैक्स से छूट दी गई है, जबकि EPFO के मामले में ये अंशदान सीमा 12% है। उम्मीद की जा रही है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इस संबंध में कुछ घोषणाएं Interim budget में कर सकती हैं। जनता के लिए क्या सरकार खोलेगी खजाना? आने वाले साल में सरकार को टैक्स से अच्छी कमाई होने की उम्मीद है। यही वजह है कि सरकारी खजाने में इतने पैसे होंगे कि मिडिल क्लास के नौकरी पेशा तबके को राहत देने और कल्याणकारी योजनाओं पर ज्यादा खर्च किया जा सके।
मीडिया सूत्रों की माने तो इस वित्तीय वर्ष में Income Tax और कॉर्पोरेट टैक्स का कलेक्शन अच्छा रहा है। डायरेक्ट टैक्स का कुल कलेक्शन बजट अनुमान से करीब 1 लाख करोड़ रुपए ज्यादा रहने की उम्मीद है। इस बढ़े हुए फंड का इस्तेमाल मनरेगा, स्कूल के मिड डे मील जैसे पोषण कार्यक्रमों और पेंशन योजनाओं जैसे बुनियादी जरूरतों को पूरा करने पर होने वाला है। सरकार आयुष्मान भारत जैसी मौजूदा स्वास्थ्य और शिक्षा योजनाओं के लिए फंडिंग को भी जारी रखेगी। दूसरी तरफ सरकार Income Tax और होम लोन पर राहत देकर लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा दांव चल सकती है। दरअसल अयोध्या राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पूरे देश में जोश और जज्बे की नई लहर है, जिसके दम पर बीजेपी लोकसभा चुनाव में रिकॉर्ड जीत दर्ज करने की उम्मीद कर रही है। हालांकि बीजेपी सिर्फ राम मंदिर के भरोसे लोकसभा चुनाव में जाने के पक्ष में नहीं है। बीजेपी इस बार अपने वोटर बेस में बढ़ोतरी करने की रणनीति से आगे बढ़ रही है और इस मकसद को हासिल करने की दिशा में पार्टी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। तो फिलहाल की इस खबर में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए shreshth bharat.